नमस्कार दोस्तों, मैं अथर्व तिवारी Aakar IAS के ऑनलाइन कोर्स में आप सभी का वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज की क्लास में हमें छठी सदी ईसा पूर्व से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण धार्मिक संप्रदायों का अध्ययन करना है। आप आज की क्लास के माध्यम से यह देखेंगे कि छठी सदी ईसा पूर्व में भारत में कई नवीन धर्मों की स्थापना हुई थी, लेकिन उन नवीन धर्मों में से दो नवीन धर्म ही विशेष रूप से लोकप्रिय हो सके थे, एक जैन धर्म और दूसरा बौद्ध धर्म। तो आज की इस क्लास में हम मुख्यतः जैन धर्म के संबंध में पढ़ना प्रारंभ करेंगे। दोस्तों, छठी सदी ईसा पूर्व भारत ही नहीं बल्कि वैश्विक संदर्भ में नवीन धर्मों की स्थापना का युग माना जाता है। अर्थात छठी सदी ईसा पूर्व में भारत के अलावा विश्व के अन्य देशों में भी नए नए धर्मों की स्थापना हुई थी और विश्व के अन्य देशों में भी महत्वपूर्ण धर्म सुधारक या धर्म प्रवर्तक हुए थे। जैसे इसी समय चीन में कन्फ्यूशियस एवं लाओत्से, ईरान में जरथुष्ट्र तथा यूनान में पाइथागोरस जैसे धर्म प्रवर्तकों का उदय हुआ था। क्लियर है दोस्तों? तो छठी सदी ईसा पूर्व भारत ही नहीं बल्कि विश्व के संदर्भ में धर्म प्रवर्तकों या नए धर्मों की स्थापना का युग माना जाता है। इसी काल में चीन में कन्फ्यूशियस एवं लाओत्से, ईरान में जरथुष्ट्र तथा यूनान में पाइथागोरस जैसे धर्म प्रवर्तकों का उदय हुआ था। यहां से संबंधित एक प्रश्न प्रारंभिक परीक्षा में जोड़ी मिलाओ के रूप में पूछा जा सकता है कि कन्फ्यूशियस का संबंध किस देश से है, जरथुष्ट्र का संबंध किस देश से है, पाइथागोरस का संबंध किस देश से है तथा महात्मा बुद्ध का संबंध किस देश से है। ठीक है दोस्तों, छठी सदी ईसा पूर्व में भारत में भी धार्मिक आंदोलन हुए। इस समय भारत में होने वाले धार्मिक आंदोलनों के पीछे प्रमुख वजह यह थी कि भारत में इस समय वैदिक धर्म का बोलबाला था और वैदिक धर्म के अंतर्गत अनेक प्रकार के यज्ञ किए जाते थे। यज्ञों में पशुओं की बलि दी जाती थी, पशुओं में मुख्यतः बैलों की बलि दी जा रही थी। जबकि छठी सदी ईसा पूर्व में भारत में जनसंख्या बढ़ रही थी और बढ़ी हुई जनसंख्या हेतु अतिरिक्त उत्पादन की आवश्यकता थी। अतिरिक्त उत्पादन हेतु खेतों में बैलों की आवश्यकता थी। तो एक तरफ छठी सदी ईसा पूर्व में वैदिक धर्म में किए जाने वाले यज्ञ और यज्ञों में दी जाने वाली बैलों की आहुति के कारण बैलों की संख्या कम हो रही थी, वहीं दूसरी तरफ छठी सदी ईसा पूर्व में चूंकि जनसंख्या बढ़ रही थी, इसलिए बढ़ी हुई जनसंख्या हेतु अतिरिक्त उत्पादन की आवश्यकता थी और अतिरिक्त उत्पादन हेतु कृषि में अतिरिक्त बैलों की आवश्यकता थी। चूंकि ये दोनों ही बातें एक दूसरे की विरोधाभासी थीं, इसलिए छठी सदी ईसा पूर्व की जनता ने वैदिक धर्म में दिए जाने वाली पशु बलि की आलोचना करनी शुरू की और इस युग की जनता ऐसे धर्म की आवश्यकता महसूस करने लगी जिस धर्म में यज्ञ तथा यज्ञ में पशुओं की बलि ना दी जाती हो। परिणाम स्वरूप छठी सदी ईसा पूर्व में धार्मिक आंदोलन उठ खड़ा हुआ और उस धार्मिक आंदोलन के परिणाम स्वरूप इसी समय भारत में कई नवीन धार्मिक संप्रदायों की स्थापना हुई। दोस्तों, बौद्ध ग्रंथ ब्रह्मजाल सूत्र के अनुसार छठी सदी ईसा पूर्व में भारत में बासठ नवीन धार्मिक संप्रदायों की स्थापना हुई थी, जबकि जैन ग्रंथ सूत्र कृतांग के अनुसार इस समय भारत में तीन सौ तिरसठ नवीन धर्मों की स्थापना हुई थी। तो हमें ना तो बासठ धार्मिक संप्रदायों का अध्ययन करना है और ना ही तीन सौ तिरसठ धार्मिक संप्रदायों का अध्ययन करना है। हम यह देखते हैं कि छठी सदी ईसा पूर्व में जितने भी नवीन धार्मिक संप्रदाय स्थापित हुए, उनमें से दो धार्मिक संप्रदाय भारत में विशेष रूप से लोकप्रिय रहे, एक जैन धर्म और दूसरा बौद्ध धर्म। तो आज की इस क्लास में हम मुख्यतः जैन धर्म को पढ़ना प्रारंभ करेंगे। तो दोस्तों, बौद्ध ग्रंथ ब्रह्मजाल सूत्र के अनुसार छठी सदी ईसा पूर्व में भारत में बासठ तथा जैन ग्रंथ सूत्र कृतांग के अनुसार तीन सौ तिरसठ नवीन धर्मों की स्थापना हुई थी। बौद्ध ग्रंथों में हमें कुछ ऐसे धर्म प्रवर्तकों की जानकारी प्राप्त होती है जो कि गौतम बुद्ध से ज्येष्ठ थे, अर्थात जिनका समय गौतम बुद्ध से पहले से था। क्लियर है दोस्तों? उनके संबंध में हम संक्षेप में पढ़ लेते हैं, क्योंकि यहाँ से संबंधित प्रश्न प्रारंभिक परीक्षा में जोड़ी मिलाव के रूप में पूछे जा सकते हैं। तो बौद्ध ग्रंथों से हमें छठी सदी ईसा पूर्व में जन्म लेने वाले कई महत्वपूर्ण धर्म प्रवर्तकों की जानकारी प्राप्त होती है, जिनमें प्रथम है पूर्ण कश्यप। दोस्तों, पूर्ण कश्यप घोर अक्रियावादी या अकर्मवादी थे। तो यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि छठी सदी ईसा पूर्व में किस धर्म प्रवर्तक को घोर अक्रियावादी या अकर्मवादी माना जाता था? पूर्ण कश्यप को। दूसरे महत्वपूर्ण धर्म प्रवर्तक हुए अजित केश कंबलिन। अजित केश कंबलिन यादृच्छावादी या भौतिकवादी थे। तीसरे हुए मक्खली पुत्र गोसाल। मक्खली पुत्र गोसाल नियतवादी या भाग्यवादी थे। अगले हुए पगुद काचायन, ये भी नियतवादी थे। अगले हुए संजय बेलट्ठ पुत्र, ये संदेहवादी थे। और अगले हुए निगंठनाथ पुत्र। निगंठनाथ पुत्र बौद्ध पुस्तकों में महावीर को ही कहा गया है। तो छठी सदी ईसा पूर्व में भारत में कई धर्म प्रवर्तक हुए और वे धर्म प्रवर्तक जो कि महात्मा बुद्ध से ज्येष्ठ थे, उनके संबंध में जानकारी हमें बौद्ध ग्रंथों से प्राप्त होती है और यहाँ से संबंधित प्रश्न जोड़ी मिलाव के रूप में पूछे जाते हैं। तो आप चाहें तो इन तथ्यों को याद कर सकते हैं कि पूर्ण कश्यप घोर अक्रियावादी या अकर्मवादी थे, अजित केश कंबलिन उच्छेदवादी या भौतिकवादी थे, मखली पुत्र गोसाल नियतवादी या भाग्यवादी थे, पकुद काचायन भी नियतवादी थे, संजय बेलट्ट पुत्र संदेहवादी थे और निगंठनाथ पुत्र बौद्ध पुस्तकों में महावीर को ही कहा गया है। महावीर जो कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर माने जाते हैं और जिन्हें जैन धर्म की स्थापना का वास्तविक श्रेय दिया जाता है। क्लियर है दोस्तों? हम आगे यह देखते हैं कि इन सभी धर्म प्रवर्तकों में से आगे चल करके एक महत्वपूर्ण धर्म प्रवर्तक हुए मखली पुत्र गोसाल, जो कि नियतवादी या भाग्यवादी थे। मक्खली पुत्र गोसाल ने आजीवक संप्रदाय या आजीवक धर्म की स्थापना की थी। आजीवक धर्म या आजीवक संप्रदाय के अनुसार व्यक्ति को उसके कर्मों से कुछ भी प्राप्त नहीं होता है, व्यक्ति को सब कुछ भाग्य से ही प्राप्त होता है। तो आजीवक संप्रदाय भाग्यवादी संप्रदाय है, इसमें भाग्य को महत्व दिया गया है, कर्म को बिल्कुल भी महत्व नहीं दिया गया है। क्लियर दोस्तों? लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि उस काल में जितने भी नवीन धर्म प्रवर्तकों का उदय हुआ था, उनमें से दो धर्म प्रवर्तक ही विशेष रूप से महत्वपूर्ण साबित हुए, महावीर और गौतम बुद्ध। महावीर के संबंध में माना जाता है कि इन्होंने ही वास्तविक रूप से जैन धर्म की स्थापना की थी और गौतम बुद्ध के संबंध में माना जाता है कि गौतम बुद्ध ने बौद्ध धर्म की स्थापना की थी। तो दोस्तों, हम सबसे पहले पढ़ते हैं जैन धर्म। दोस्तों, जैन शब्द संस्कृत भाषा के जिन शब्द से बना है, जिनका अर्थ होता है विजेता, अर्थात जिस व्यक्ति ने अपनी इंद्रियों को जीत लिया हो वही जैन है। तो जैन किसे कहा गया है? जिसने अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण स्थापित कर लिया हो, जिसने अपनी इंद्रियों को जीत लिया हो, वही जिन है, अर्थात वही जैन है, क्योंकि जैन शब्द संस्कृत भाषा के जिन शब्द से बना है। दोस्तों, जैन धर्म में कुल तिरसठ सलाखा पुरुष की मान्यता है। सलाखा पुरुष अर्थात महान पुरुष। तो जैन धर्म की यह मान्यता है कि इस सृष्टि में कुल 63 सलाखा पुरुष हुए। सलाखा पुरुष हुए अर्थात महान पुरुष हुए, और उन तिरसठ सलाखा पुरुष में से 24 तीर्थंकर हुए, 12 चक्रवर्ती सम्राट हुए, 9 बलभद्र हुए, 9 नारायण हुए तथा 9 प्रति नारायण हुए। क्लियर है दोस्तों? तो सलाका पुरुष की मान्यता किस धर्म में दिखाई देती है? जैन धर्म में। और जैन धर्म में कुल कितने सलाका पुरुष माने गए हैं? तिरसठ सलाका पुरुष माने गए हैं, जिनमें से तीर्थंकर कितने माने गए हैं? 24 माने गए हैं। दोस्तों, हम तीर्थंकरों का अध्ययन करते हैं तो जैन धर्म में कुल 24 तीर्थंकर माने गए हैं। 24 तीर्थंकर जैन धर्म में विशेष रूप से मान्यता प्राप्त हैं। तीर्थंकर शब्द का अर्थ होता है भव सागर से पार उतारने वाला। तो जो व्यक्ति भव सागर से पार उतार करके मोक्ष प्राप्ति में सहायक हो सके उसे ही जैन धर्म में तीर्थंकर कहा गया है। तो तीर्थंकर शब्द का अर्थ होता है भव सागर से पार उतारने वाला, अर्थात निर्वाण या मोक्ष प्राप्ति में सहयोग करने वाला। दोस्तों, प्रारंभ में जैन धर्म में मूर्ति पूजा प्रचलित नहीं थी, इसलिए शुरू में तीर्थंकरों की पूजा प्रतीक के रूप में की जाती थी और अलग-अलग तीर्थंकरों को अलग-अलग प्रतीक के रूप में पूजा जाता था। जैसे ऋषभदेव की पूजा वृषभ के रूप में की जाती थी, दूसरे तीर्थंकर अजितनाथ की पूजा गज अर्थात हाथी के रूप में की जाती थी, सी तीसरे तीर्थंकर संभवनाथ की पूजा अश्व या घोड़े के रूप में की जाती थी तथा चौथे तीर्थंकर अभिनंदन नाथ की पूजा कपि या बंदर के रूप में की जाती थी। तो यहां से संबंधित प्रश्न भी जोड़ी मिलाओ के रूप में पूछे जाते हैं कि ऋषभदेव का प्रतीक क्या था? बैल अर्थात वृषभ था। अजितनाथ का प्रतीक क्या था? गज अर्थात हाथी था। संभवनाथ का प्रतीक क्या था? अश्व अर्थात घोड़ा था। अभिनंदन नाथ का प्रतीक क्या था? कपि अर्थात बंदर था। इसके अलावा दोस्तों 19वें नंबर के तीर्थंकर मल्लीनाथ का प्रतीक कलश को माना गया। 20वें नंबर के तीर्थंकर मुनि सुब्रतनाथ का प्रतीक कच्छप अर्थात कछुआ था। 21वें नंबर के तीर्थंकर नेमीनाथ का प्रतीक नीलोत्पल अर्थात नीले रंग का कमल था। 22वें नंबर के तीर्थंकर अरिष्ट नेमी का प्रतीक शंख था। 23वें नंबर के तीर्थंकर पार्श्वनाथ का प्रतीक सर्प फण था, सांप का फन। और 24वें नंबर के तीर्थंकर महावीर का प्रतीक सिंह था। तो शुरू में जैन धर्म में मूर्ति पूजा का प्रचलन नहीं था, इसलिए जैन तीर्थंकरों की पूजा प्रतीक के रूप में की जाती थी। ऋषभदेव के प्रतीक बैल को माना गया था, अजितनाथ का प्रतीक गज को, संभवनाथ का प्रतीक अश्व को, अभिनंदन नाथ का प्रतीक कपि अर्थात बंदर को। उसके बाद सीधे हम आते हैं 19वें नंबर के तीर्थंकर मल्लीनाथ का प्रतीक कलश को, मुनि सुब्रतनाथ जो कि 20वें तीर्थंकर थे उनका प्रतीक कछुआ को, नेमीनाथ का प्रतीक नीलोत्पल अर्थात नीले रंग के कमल को, अरिष्ट नेमी का प्रतीक शंख को, पार्श्वनाथ का प्रतीक सर्प फण को तथा महावीर का प्रतीक सिंह को माना जाता था। क्लियर दोस्तों? तो जैन धर्म में सबसे महत्वपूर्ण माने गए हैं तीर्थंकर, जिनकी संख्या जैन धर्म में 24 स्वीकार की गई है। तीर्थंकर शब्द का अर्थ होता है भव सागर से पार उतारने वाला। दोस्तों, तीर्थंकरों में से सबसे प्रथम तीर्थंकर जैन धर्म में ऋषभदेव को माना जाता है। ऋषभदेव को आदिनाथ भी कहा जाता है। ऋषभदेव का उल्लेख हमें ऋग्वेद में भी प्राप्त होता है। ऋषभदेव के अलावा ऋग्वेद में 22वें नंबर के तीर्थंकर अरिष्टनेमी का उल्लेख भी मिलता है। क्लियर है दोस्तों? तो जैन धर्म में प्रथम तीर्थंकर किन्हें माना गया है? ऋषभदेव को।
ऋषभदेव को आदिनाथ भी कहा गया है। ऋषभदेव और अरिष्टनेमी इन दोनों ही तीर्थंकरों का उल्लेख ऋग्वेद में प्राप्त होता है। ऋग्वेद के अनुसार ऋषभदेव अयोध्या के राजा थे और इनका जन्म भी अयोध्या में हुआ था। दोस्तों, ऋग्वेद के अलावा ऋषभदेव का उल्लेख भगवत गीता में भी मिलता है। भगवत गीता में यह कहा गया है कि ऋषभदेव के जन्म से पहले यह सृष्टि असभ्य थी, यानी यह संसार असभ्य लोगों से भरा पड़ा था। इस संसार के लोगों को सभ्यता का प्रथम पाठ ऋषभदेव के द्वारा ही पढ़ाया गया था। तो ऐसा भगवत गीता में उल्लेखित है। कुल मिलाकर के ऋषभदेव का उल्लेख हमें ऋग्वेद के साथ साथ भगवत गीता में भी प्राप्त होता है। साथ ही साथ विष्णु पुराण, वायु पुराण तथा भागवत पुराण में भी ऋषभदेव का उल्लेख मिलता है और इन पुराणों में ऋषभदेव अर्थात आदिनाथ को विष्णु का अवतार कहा गया है। क्लियर दोस्तों? तो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव माने जाते हैं। ऋषभदेव को आदिनाथ के नाम से भी जाना जाता है। ऋषभदेव तथा बाईसवें तीर्थंकर अरिष्टनेमी का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद के अनुसार ऋषभदेव अयोध्या के राजा थे। ऋषभदेव का उल्लेख भगवत गीता में भी प्राप्त होता है। ऋषभदेव का उल्लेख पुराणों में भी मिलता है और पुराणों में ऋषभदेव को विष्णु अर्थात नारायण का अवतार माना गया है। ऋषभदेव अयोध्या के राजा माने जाते हैं। माना जाता है इनके दो पुत्र हुए, एक भरत और दूसरा बाहुबली। बाहुबली को गोमतेश्वर भी कहा जाता था और वर्तमान में भारत के कर्नाटक प्रांत के श्रावण बेलगोला में बाहुबली या गोमतेश्वर की एक 57 फीट ऊंची प्रतिमा भी बनी हुई है। तो दोस्तों, ऋषभदेव के दो पुत्र हुए, भरत तथा बाहुबली। माना जाता है ऋषभदेव ने अपने बड़े पुत्र भरत के पक्ष में राजगद्दी त्याग दी और स्वयं ये सन्यासी बन गए, साधु बन गए। साधु को जैन धर्म में यति कहा गया है। तो ऋषभदेव ने राजगद्दी अपने पुत्र भरत के पक्ष में त्यागी और स्वयं ऋषभदेव यति अर्थात साधु हो गए। भरत के नाम पर ही पुराणों के अनुसार इस देश का नाम भारत पड़ा। तो पुराण ऐसा मानते हैं कि इस देश का नाम भारत ऋषभदेव के पुत्र भरत के नाम पर ही पड़ा था, जबकि ज्यादातर विद्वान यह मानते हैं कि इस देश का नाम भारत आर्यों के भरत वंश के कबीले के नाम पर पड़ा था। जो कुछ भी रहा हो, हमने ऋषभदेव के संबंध में यह पढ़ा कि ऋषभदेव प्रथम तीर्थंकर थे, जिन्हें आदिनाथ के नाम से भी जाना जाता है। इनका नाम ऋग्वेद में भी प्राप्त होता है। इनका उल्लेख भागवत पुराण में भी है, विष्णु पुराण में भी है, वायु पुराण में भी है तथा भगवत गीता में भी है। साथ ही साथ हमने देखा कि ऋषभदेव अयोध्या के राजा थे, इनके दो पुत्र थे, एक भरत और दूसरा बाहुबली। इन्होंने अपने बड़े पुत्र भरत के पक्ष में राजगद्दी का त्याग किया तथा स्वयं ये साधु हुए, यति हुए और भरत आगे चल करके महान राजा हुए और भरत के नाम पर ही इस देश का नाम भारत पड़ा।
दोस्तों, दूसरे महत्वपूर्ण तीर्थंकर हुए अजितनाथ। अजितनाथ का जन्म भी संभवतः अयोध्या में ही हुआ था और अजितनाथ का उल्लेख हमें यजुर्वेद में प्राप्त होता है। तो दूसरे तीर्थंकर अजितनाथ थे जिनका जन्म भी अयोध्या में हुआ था और अजितनाथ का उल्लेख हमें किस वेद में प्राप्त होता है? यजुर्वेद में। लेकिन जैन धर्म में केवल और केवल अंतिम के दो तीर्थंकरों को ऐतिहासिक रूप से सत्य माना जाता है। तो यद्यपि 24 तीर्थंकरों की मान्यता जैन धर्म में है, लेकिन इतिहास में अंतिम दो तीर्थंकरों को ही सत्य रूप में स्वीकार किया जाता है, क्योंकि इतिहास प्रमाणों पर आधारित है और हमें व्यापक स्तर पर प्रमाण केवल अंतिम दो तीर्थंकरों के संबंध में ही मिलते हैं। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ तथा चौबीसवें तीर्थंकर महावीर के संबंध में। इसलिए 24 तीर्थंकरों में से केवल अंतिम के दो तीर्थंकरों को ही ऐतिहासिक रूप से सत्य माना जाता है, तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ को और चौबीसवें तीर्थंकर महावीर को। पार्श्वनाथ के संबंध में हमें ऐतिहासिक प्रमाणों के माध्यम से यह जानकारी मिलती है कि पार्श्वनाथ के पिता का नाम अश्वसेन था, जो कि बनारस अर्थात काशी के राजा थे। तो पार्श्वसेन जो कि तेईसवें तीर्थंकर थे, इनके पिता का नाम अश्वसेन था और अश्वसेन काशी अर्थात बनारस अर्थात वाराणसी के राजा थे। दोस्तों, पार्श्वनाथ ने 30 वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया तथा तिरासी दिनों की तपस्या के उपरांत इन्हें झारखंड स्थित समवेद शिखर में ज्ञान की प्राप्ति हुई। समवेद शिखर को वर्तमान में पारसनाथ पर्वत भी कहा जाता है। तो पार्श्वनाथ को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? सम्मेद शिखर में। सम्मेद शिखर वर्तमान में किस राज्य में स्थित है? झारखंड में। पार्श्वनाथ तेईसवें तीर्थंकर थे। ज्ञान प्राप्ति के उपरांत पार्श्वनाथ को निग्रंथ कहा गया। निग्रंथ अर्थात बंधनों से मुक्त। तो जो व्यक्ति सांसारिक मोह माया से मुक्त हो उसे ही जैन धर्म में निग्रंथ कहा गया है और जैन धर्म में पार्श्वनाथ को सर्वप्रथम निग्रंथ की उपाधि दी गई थी। तो पार्श्वनाथ को ज्ञान प्राप्ति के उपरांत निग्रंथ कहा गया। पार्श्वनाथ के प्रथम अनुयायी उनकी मां वामा तथा उनकी पत्नी प्रभावती हुई। तो इनकी प्रथम अनुयायी इनकी मां वामा हुई थी तथा इनकी पत्नी प्रभावती हुई थी। दोस्तों, पार्श्वनाथ ने अपने शिष्यों को चतुर्याम की शिक्षा दी थी। चतुर्याम अर्थात आचरण के चार नियम। इन चार नियमों का पालन करना पार्श्वनाथ के शिष्यों के लिए आवश्यक था। ये चार नियम क्या थे? सत्य, अहिंसा, अस्तेय तथा अपरिग्रह। सत्य अर्थात जो असत्य ना हो वही सत्य है। अहिंसा अर्थात हिंसा नहीं।
अस्तेय अर्थात चोरी नहीं और अपरिग्रह अर्थात संपत्ति का संग्रह नहीं। तो अपने शिष्यों को चतुर्याम की शिक्षा किसके द्वारा दी गई थी? पार्श्वनाथ के द्वारा दी गई थी। चतुर्याम के अंतर्गत कौन से महत्वपूर्ण नियम शामिल थे? सत्य, अहिंसा, अस्तेय तथा अपरिग्रह। आगे चल करके देखेंगे आप कि इसी में पांचवा नियम जोड़ा जाएगा ब्रह्मचर्य, और फिर इसे चतुर्याम की जगह महाव्रत या अणुव्रत कहा जाने लगेगा। क्लियर है दोस्तों? तो ब्रह्मचर्य नामक पांचवा नियम इसमें महावीर के द्वारा जोड़ा गया था, जबकि सत्य, अहिंसा, अस्तेय तथा अपरिग्रह इन नियमों का प्रचलन पार्श्वनाथ के समय से ही था। दोस्तों, पार्श्वनाथ के संबंध में माना जाता है कि 100 वर्ष की अवस्था में अपने 72 अनुयायियों के साथ इन्होंने मोक्ष की प्राप्ति की, अर्थात इनकी मृत्यु 100 वर्ष की अवस्था में हुई थी। क्लियर है दोस्तों? एक बार पुनः रिवीजन कर रहे हैं हम कि प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव या आदिनाथ को माना जाता है। इनका उल्लेख हमें ऋग्वेद में भी मिलता है। ऋग्वेद में अरिष्ट नेमी का भी उल्लेख प्राप्त होता है, जो कि 22वें तीर्थंकर थे। भगवत गीता के अनुसार ऋषभदेव के जन्म से पहले भारत असभ्य था। भारत के लोगों को सभ्यता का पाठ ऋषभदेव ने ही पढ़ाया था। वायु पुराण, विष्णु पुराण, भागवत पुराण के अनुसार ऋषभदेव विष्णु के अवतार माने जाते हैं। ऋषभदेव अयोध्या के राजा थे। इनके दो पुत्र भरत एवं बाहुबली थे। अपने बड़े पुत्र भरत के पक्ष में राजगद्दी त्याग करके ऋषभदेव यति अर्थात साधु हुए। पौराणिक मान्यता यह है, अर्थात पुराणों में यह मान्यता है कि ऋषभदेव के पुत्र भरत के नाम पर ही इस देश का नाम भारत पड़ा था। दूसरे तीर्थंकर अजितनाथ हुए। अजितनाथ का जन्म भी अयोध्या में माना जाता है और अजितनाथ का उल्लेख यजुर्वेद में प्राप्त होता है। लेकिन 24 तीर्थंकरों में से अंतिम दो तीर्थंकरों को ही ऐतिहासिक रूप से सत्य माना जाता है, पार्श्वनाथ को तथा महावीर को। पार्श्वनाथ जो कि 23वें तीर्थंकर थे, उनके संबंध में माना जाता है कि उनके पिता अश्वसेन बनारस अर्थात काशी के राजा थे। पार्श्वनाथ ने 30 वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया था तथा 83 दिनों की तपस्या के उपरांत झारखंड स्थित संवेद शिखर में इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। संवेद शिखर को पारसनाथ पर्वत भी वर्तमान में कहा जाता है। पार्श्वनाथ को ज्ञान प्राप्ति के उपरांत निग्रंथ कहा गया। निग्रंथ अर्थात बंधनों से रहित, बंधनों से मुक्त। पार्श्वनाथ ने अपना प्रथम अनुयायी अपनी मां वामा तथा अपनी पत्नी प्रभावती को बनाया तथा इन्होंने अपने शिष्यों हेतु चतुर्याम का विधान किया। इनके शिष्यों को चतुर्याम का पालन करना होता था। चतुर्याम अर्थात आचरण के चार नियम, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह। सत्य अर्थात असत्य नहीं, अहिंसा अर्थात हिंसा नहीं, अस्तेय अर्थात चोरी नहीं, अपरिग्रह अर्थात संपत्ति का संचय नहीं। पार्श्वनाथ की मृत्यु 100 वर्ष की अवस्था में मानी जाती है।
दोस्तों, जैन धर्म में 24वें एवं अंतिम तीर्थंकर महावीर को माना जाता है और महावीर को जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। तो आपसे यदि प्रारंभिक परीक्षा में प्रश्न पूछा जाए कि जैन धर्म का मूल संस्थापक कौन था, तो आपका जवाब होगा ऋषभदेव या आदिनाथ। लेकिन यदि प्रश्न पूछा जाए कि जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक कौन था, तब आपका जवाब होना चाहिए महावीर। क्लियर दोस्तों? महावीर 24वें अर्थात अंतिम तीर्थंकर थे। महावीर के जन्म के संबंध में माना जाता है कि इनका जन्म 599 या 540 ईसा पूर्व में बिहार के वैशाली के कुंड ग्राम में हुआ था। तो कुछ पुस्तकों में महावीर का जन्म 599 ईसा पूर्व माना गया है, लेकिन ज्यादातर पुस्तकों में इनका जन्म 540 ईसा पूर्व माना जाता है। कहाँ जन्म हुआ था? बिहार के वैशाली स्थित कुंड ग्राम में। दोस्तों, महावीर की मृत्यु 72 वर्ष की अवस्था में 527 ईसा पूर्व या चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में मल्ल देश के राजा सुस्तपाल के यहाँ पाबा में हुई थी। तो हमने 16 महाजनपद के इतिहास में यह पढ़ा था कि मल्ल भी एक महाजनपद था जिसकी दो राजधानियां थीं, उत्तरी मल्ल की राजधानी पाबा या पावापुरी में, जबकि दक्षिणी मल्ल की राजधानी कुशीनगर में। तो पाबा या पावापुरी में ही महावीर का देहांत हुआ था बहत्तर वर्ष की अवस्था में। उस समय मल्ल महाजनपद के राजा कौन थे? सुस्तपाल। क्लियर है दोस्तों? तो महावीर का जन्म 599 ईसा पूर्व या 540 ईसा पूर्व में बिहार स्थित वैशाली के निकट कुंडग्राम में हुई थी, जबकि इनकी मृत्यु 527 ईसा पूर्व या चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में बहत्तर वर्ष की अवस्था में मल्ल राजा सुस्तपाल के राज्य में पाबा में हुई थी। दोस्तों, महावीर का बचपन का नाम वर्धमान था। तो यह भी महत्वपूर्ण तथ्य है कि महावीर इनका नाम नहीं था, इनकी उपाधि थी जो ज्ञान प्राप्ति के उपरांत इन्हें प्राप्त हुई थी। वास्तव में महावीर का मूल नाम या बचपन का नाम वर्धमान था। महावीर के पिता का नाम सिद्धार्थ था, जो कि ज्ञात्रक क्षत्रिय गण के प्रमुख थे। तो इनके पिता का नाम सिद्धार्थ था और सिद्धार्थ ज्ञात्रक क्षत्रियों के प्रमुख थे, अर्थात राजा थे। इनकी मां का नाम त्रिशला या विदेह दत्ता था, जो कि लिच्छवी नरेश चेटक की बहन थी। इनकी भाई का नाम नंदीवर्धन था, इनकी बहन का नाम सुदर्शना था, इनकी पत्नी का नाम यशोदा था, जो कि कुडिन्न गोत्र की कन्या थी। इनकी पुत्री का नाम प्रियदर्शना था, प्रियदर्शना को अणोज्या भी कहा जाता है, और इनके दामाद का नाम जामाली था। तो दोस्तों, महावीर का बचपन का नाम वर्धमान था, इनके पिता का नाम सिद्धार्थ था। सिद्धार्थ किस वंश के थे? ज्ञात्रक वंश के थे। तो ये ज्ञात्रक क्षत्रियों के प्रमुख थे। इनकी मां का नाम त्रिशला या विदेह दत्ता था, जो कि लिच्छवी नरेश चेटक की बहन थी। तो लिच्छवी वंश की इनकी मां थी जिनका नाम त्रिशला था। साथ ही साथ इनकी पत्नी यशोदा थी जो कि कुडिन्न गोत्र की कन्या थी। इनके भाई का नाम नंदीवर्धन, इनकी बहन का नाम सुदर्शना था, इनकी पुत्री का नाम प्रियदर्शना था। प्रियदर्शना का नाम अणोज्या भी प्राप्त होता है। और प्रियदर्शना का विवाह हुआ था महावीर की बहन सुदर्शना के पुत्र जमाली से। तो महावीर के दामाद जामाली थे। क्लियर है दोस्तों? यहां से संबंधित कई महत्वपूर्ण प्रश्न प्रारंभिक परीक्षा में पूछे जाते हैं। महावीर ने अपने पिता की मृत्यु के उपरांत 30 वर्ष की अवस्था में अपने भाई नंदीवर्धन से अनुमति लेकर के गृह त्याग किया और गृह त्याग करने के उपरांत ये नालंदा पहुंचे। नालंदा में मखली पुत्र गोसाल नामक व्यक्ति इनका शिष्य बन गया और मखली पुत्र गोसाल ने छह वर्षों तक महावीर के साथ तपस्या की, महावीर का शिष्य रहते हुए। लेकिन फिर वो महावीर का साथ छोड़ देता है और छह वर्षों के उपरांत आगे चल करके आजीवक संप्रदाय की स्थापना करता है। तो मक्खली पुत्र गोसाल प्रारंभ में किसके शिष्य थे? महावीर के। आगे चल करके मक्खली पुत्र गोसाल ने आजीवक संप्रदाय की स्थापना की थी। मक्खली पुत्र गोसाल के साथ छोड़ने के बाद भी महावीर कठोर तपस्या करते रहे। अंततः 12 वर्षों की कठोर तपस्या करने के उपरांत 42 वर्ष की अवस्था में जृंभिक ग्राम में ऋजुपालिका नदी के किनारे साल के पेड़ के नीचे बैसाख माह के दसवें दिन महावीर को ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो महावीर को ज्ञान की प्राप्ति कब हुई थी? 12 वर्ष की कठोर तपस्या के उपरांत 42 वर्ष की अवस्था में बैसाख माह के दसवें दिन जृंभिक ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। इस ज्ञान को जैन पुस्तकों में कैवल्य कहा जाता है। क्लियर है दोस्तों? तो हमने यह देखा कि महावीर ने 30 वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया था। छह वर्षों तक ये मक्खली पुत्र गोसाल के साथ तपस्या करते रहे। मक्खली पुत्र गोसाल महावीर का शिष्य था, लेकिन फिर मक्खली पुत्र गोसाल ने महावीर का साथ छोड़ दिया और आगे चल करके मक्खली पुत्र गोसाल ने आजीवक संप्रदाय की स्थापना भी की, लेकिन महावीर तपस्या कंटिन्यू करते रहे। अंततः 12 वर्ष की तपस्या के उपरांत इन्हें जृंभिक ग्राम में ऋजुपालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई। दोस्तों, ज्ञान प्राप्ति के उपरांत वर्धमान को केवलिन कहा गया, क्योंकि इन्हें कैवल्य प्राप्त हो चुका था। कैवल्य अर्थात पूर्ण ज्ञान प्राप्त हो चुका था। साथ ही साथ अब वर्धमान को अरहत कहा गया। अरहत यानी योग्य या पूज्य, तो इन्हें अरहत भी कहा गया। साथ ही साथ इन्हें निग्रंथ भी कहा गया, क्योंकि अब ये बंधन से मुक्त हो चुके थे। और चूंकि कठोर तपस्या के दौरान इन्होंने अतुल पराक्रम का परिचय दिया था। ये अटल रहे थे। यद्यपि तपस्या के दौरान भूत प्रेत इनकी तपस्या भंग करने के लिए आए, इन्हें डराने के लिए आए, लेकिन ये डरे नहीं। यही कारण है कि वर्धमान को महावीर की उपाधि दी गई। क्लियर है दोस्तों? तो ज्ञान प्राप्ति के उपरांत वर्धमान को केवलिन अरहत निग्रंथ कहा गया तथा अपनी साधना में अटल रहने तथा अतुल पराक्रम दिखाने के कारण इन्हें महावीर कहा गया। दोस्तों, महावीर ने अपनी तपस्या के दौरान जिस तरह से कठोर तप किया था उसकी जानकारी हमें जैन पुस्तक आचारंग सूत्र तथा कल्प सूत्र से प्राप्त होती है। तो जैन धर्म में दो महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं, आचारंग सूत्र तथा कल्प सूत्र। इन पुस्तकों से हमें महावीर के द्वारा की गई कठोर तपस्या की जानकारी प्राप्त होती है। दोस्तों, महावीर ने ज्ञान प्राप्ति के उपरांत अपना प्रथम उपदेश राजगृह में विपुलाचल पहाड़ी में बराकर नदी के किनारे दिया था। बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है कि इन्होंने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? राजगृह में दिया था, विपुलाचल पहाड़ी में स्थित बराकर नदी के किनारे दिया था। और इन्होंने अपना प्रथम शिष्य अपने दामाद जमाली को बनाया था, जबकि अपनी प्रथम शिष्या चंदना को बनाया था। तो यह भी बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है कि महावीर का प्रथम शिष्य कौन बना था? जमाली। और इनकी प्रथम शिष्या कौन बनी थी? चंदना। दोस्तों, जमाली ही आगे चल करके महावीर के विरुद्ध सबसे प्रथम बार विद्रोह करता है और जमाली जैन धर्म से अलग होकर के बहुरतवाद नामक एक नया सिद्धांत प्रतिपादित करता है। तो यह प्रश्न भी प्रारंभिक परीक्षा में पूछा जाता है कि महावीर के विरुद्ध सर्वप्रथम विद्रोह किसके द्वारा किया गया था? जमाली के द्वारा किया गया था। और जमाली ने किस नए सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? बहुरतवाद का। दोस्तों, जमाली के अलावा जैन धर्म में दूसरा विद्रोह तीस गुप्त के द्वारा किया गया था। तो प्रथम विद्रोह जमाली के द्वारा किया गया और दूसरा विद्रोह तीस गुप्त के द्वारा किया गया था। क्लियर दोस्तों? तो इस तरह से हमने बहुत संक्षेप में आज की इस क्लास में महावीर के जीवन परिचय को संक्षेप में समझने का प्रयास किया है। अपनी नेक्स्ट क्लास में हम जैन धर्म की प्रमुख मान्यताओं, जैन धर्म की शिक्षाओं तथा जैन धर्म के सिद्धांतों का अध्ययन करेंगे और उसके आगे भी हम लोग जैन धर्म से संबंधित कई महत्वपूर्ण तथ्यों को समझेंगे। दोस्तों, आज की क्लास में बस इतना ही। आप सभी पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।